ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में दिव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नोदुरगा को लेकर धार्मिक और आधात्मिक महात्तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महात्वपूर्ण स्थान है, विशेश महात्तो है। नोदुरगा के नो रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। मारकंडिये चिकित्सा पद्धती और दुरगा कवच में इसका उलेक है। नो रूपों को सरुप्रथम मारकंडिये चिकित्सा पद्धती के रूप में दर्शा है गया। और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रुम्भा जी द्वारा उपदेश में दुरगा कवच कहा गया। इसलिए प्रतेक देवी आयरवेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है। आयरवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। चतुर्थ कूशमान्दा यानि पेठा। नवदुर्गा का चौधा स्वरूप कूशमान्दा है। इस आउशदी से पेठा मिठाई बनती है। इसलिए इस रूप को पेठा कहते हैं। इसे कुमडा भी कहते हैं। जो पुश्टिकारक, वीर वर्धक और रक्त के विकार को ठीक कर पेठ को साफ करने में सहायक है। मानसिक रूप से कमजोर व्यक्ति के लिए ये अम्रित के समान है। ये शरीर के समस्त दोशों को दूर कर हिर्देरो को ठीक करता है। कुमडा यानि पेठा, रक्त, पित और गैस को दूर करता है। इन बीमारियों से पीड़ व्यक्ति को पेठा का उप्योग करना चाहिए। और साथ ही साथ माता कुश्मांडा देवी की आराधना करनी चाहिए। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के पांच में स्वरूब इसकंद माता के बारे में। और बताएंगे इसकंद माता के और्षधी अगुण। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी मा के किरपा पर सदयो भनी रहे। जै मादूर के।